और उसी समय भारत को एक साइकलोन का वुकाबला करना पड़ा था। उस समय सबसे ज़्यादा दुष्परणाम उडिशा पर हुआ था। आज एक साल बाद फीर से साइकलोन ने भारत के तटियक शेत्र को विशेश करके पूर्विक शेत्र को तभावित किया और उसमें भी सबसे ज़्यादा दुष्परणाम पश्चिम बंगाल के हमारे भाईयों भाहनों को पश्चिम बंगाल के नागरीकों को यहां के संपति को बहुत हानी पहुचाई। और केंद्र सरकार ने मिल करके वर्सक प्रयास किया लेकिन उसके बाउत उत्पी करीब करीब 80 लोगों के जीवन हम नहीं बचा पाएं इसका हम सब को दूख है जिन परिवारों ने अपना स्वजन खोया है उनके प्रती केंद्र सरकार राज्य सरकार और हम सबकी समवेदनाएं हैं और इस संकट की घड़ी में हम उनके साथ हैं संपत्ति का भी नुक्सान काफी होता है चाहे अग्रिकल्चर हो चाहे पावर सेक्टर हो चाहे त्वाली कॉम्मिनिकेशन हो चाहे घरों का उजड़ जाना हो अनेक प्रकार का चाहे वह इन्फा सेक्टर का हो चाहे व्यापार जगत से लोग को जुड़े हुए हो चाहे ठेतिक शेत्र से जुड़े हुए हर किसे को नुक्षान होता है आज मैंने हवाई निरिक्षन करके बारीकी से इस प्रभावग्रस विस्तार को मुख्यमंत्री जी के साथ गवर्नर्श्री के साथ दोरा करके उसको देखा है अभी राज्य सर्कार ने और मुख्यमंत्री जी ने विस्तार से मेरे सामने जो भी प्रांत्रमी काकलन है उसका व्योरा दिया है हमने ताइक किया है कि हो सके उतना जल्द, डीटेल में सर्वे हो, क्रिशी का हो, पावर सेक्टर का हो, डैली कॉम्मिनिकेशन का हो, घरों की जोस्तिती है, इंफा सेक्टर की जोस्तिती है, केंद्र सरकार की तरप से भी तदकाल एक टीम आएगी और वो टीम इन सभी छेत्रो में सर्वे करेगी और हम मिल करके रियेवरिटेशन हो, रिस्टोरेशन हो, रिकंस्रक्शन हो, उसकी व्यापक योजना बना करके, बंगाल की इस दुख की घड़ी में, हम पूरा-पूरा साथ देंगे, सहयोग देंगे, और बंगाल जद से जल्ब खड़ा हो जाए, बंगाल जब से जल्ब तेजगती से आगे बढ़े, इसके लिए भारत सरकार कंदे से कंदा मिला करके काम करेगी, और जो भी आवश्यक्ताय होगी, उन आवश्यक्ताओं को पूर्ण करने के लिए, भारत सरकार के जो भी निती नियम है, उसका पूरी तरह उप्योग करते हुए, प एक एडवांस असिस्टंस के रूप में एक हजार करोड रुपिया बारत सरकार के दरब से ववस्ता की जाएगी, साथ-साथ जिन परिवारों ने अपने स्वजन खोये हैं, उन परिवारों को प्रधानमंत्री राहत कोच से दो लाग रुपिया, और जिन लोगों को इंजर करी हुई हैं, उनको 50,000 रुपिया तक की साहता देने का भी हम प्रधानमंत्री रहात को उस्य करेंगे, पूरी दुनिया एक संकट से जूज रही है, भारत भी लगाता कोरोना वाइरस के खिलाब लड़ाई लड़ रहा है, कोरोना वाइरस की लड़ाई में जीतने का मंत्र और साइक्लोन में जीतने का मंत्र, दोनों पूरी तरह एक दूसरे के अपोजीक है, कोरोना वाइरस से लड़ने का मंत्र है, जो जहां है वही रहे, जरुरत नहीं हो तब तक घर से बाहर न निकले, और जहां भी जाए दूर गज की दूरी बनाए रखे, लेकिन साइक्लोन का मंत्र है, कि साइक्लोन आ रहा है, जल्दी से जल्दी, सुरक्षी स्थल पर अब सिप्ट कर जाईए, वहां पर पहुंचने का प्रयास कीजिए, अपना घर खाली कीजिए, यानि दोनों अलग अलग पकार की लड़ाईयां, एक साथ पस्चिम मंगाल को लड़ने पड़ी है, लेकिन उसके बावजित भी ममता जी के नेत्रुत में राजय सरकार ने बर्सक प्रयास किया है, भारत सरकार ने भी लगातार उनके साथ रह करके इस संकड की घड़ी में जो भी आवशक जो एडवांस पर करने योग्य था, जो उसी जमय करने का योग्य था और जो आग विर देश को जिनके लिए गवरव है, ऐसे राजा रामनोहन राएजी की जन्विजयनती, और उस समय मेरा पश्चिम मंगाल की इस पवित्र धर्ती पर होना, मेरे मन को छूने वाली बात होती है, लेकिन संकड की घड़ी से हम जूज रहे हैं, तब मैं तो इतना ही कि राजा रामनोहन राएजी हम सब को आशिरवाद दें, ताकि समायनुकुल समाज परिवर्तन के जो उनके सपने थे, उनको पूरा करने के लिए हम मिल बैट करके, मिल जुल करके, एक उजवल भविश्य के लिए, भावी पीड़ी के निर्मार के लिए, समाज उधार के अ सभी भाईयों बहनों को भी स्वाच जलाता हूं कि संकट की घड़ी में, पूरा देश आपके साफ है, भारत सरकार कंदे से कंदा मिला करके, आपके साफ आने वाले सभी कामों बे खड़ी रहेगी, इसी संकट की घड़ी के समाई, आप सब से मिलने आया हूं, लेकिन कोरोना वाइरस के कारण सब नागरिकों से तुम नहीं मिल पार रहा हूं, मन में एक कसक तो रह जाएगी, यहां समय आज उडिशाएगी और जाऊंगा, और वहां भी हवाई दिरिक्षान करूंगा, वहां के माने मुख्यमित रिजी से, वहां के सरकार से बाद जड़ी में मैं आपके साथ हूँ, जद्द से जल्ब आप इस संकर से भार रिख ले, इसके लिए मैं पूरी तरह आपके साथ रहूँगा, बहुत बहुत धन्यवाद.